Good evening guys, welcome back to the channel guys. So मेरे चैनल पे आपका एक बार और बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस मैं एक और गेम खेलने जा रहा हूँ जिसमें मैं एक टीचर हूँ और मैं एक टीचर की मतलब मैं एक टीचर हूँ, मैं अपने स्टूडेंट से सवाल जवाब करूँगा जो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ। तो ठीक है गाइस, चलिए गेम को फटाफट से खेलना स्टार्ट कर देते हैं। और एक बार फिर मैं आप लोगों को 15 अगस्त की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगा। तो चलिए गाइस गेम को खेलना स्टार्ट कर देते हैं फटाफट से। high school simulator इस गेम का नाम है। इस स्कूल में क्या है गाइस वो अभी पता चल जाएगा, लेवल 1 से पता चल जाएगा कि मुझे इसमें गेम में क्या करना है। ओके गाइस, तो ये आप स्क्रीन में देखिए गाइस, ये कोई स्कूल नहीं है गाइस। ये जो टीचर आप देख रहे थे, जो फीमेल टीचर, तो आप ये स्क्रीन में देखिए, ये जो लेडी है ये टीचर है, ठीक है। अब क्या करना गाइस, टीचर को फ्रेश होना पड़ेगा, तैयार होना पड़ेगा, because सुबह हो गई है। और सुबह क्या करते हैं हम और आप, सुबह हम लोग फ्रेश होते हैं। फ्रेश होने के बाद क्या करते हैं, फ्रेश होने के बाद हम लोग नहाते हैं। नहाने के बाद फिर नाश्ता वास्ता सारा करके फिर अपने काम धंधे पे निकल जाते हैं। तो चलिए ऐसा ही ये गेम है। तो मुझे भी स्टार्टिंग विद, तो मुझे भी अपने आप को फ्रेश करना। फ्रेश करने के बाद क्या होगा, फ्रेश करने के बाद मुझे अपना नाश्ता करना होगा। तो चलिए अभी ये जो अब इंस्ट्रक्शन में जो कोई लेडी देख रहे हैं, ये मेरे को बता रही है, ये मेरे को इन्होंने मेरे को जगा दिया है, तो मुझे अभी यहाँ पे खुद को फ्रेश करना। तो ठीक है, तो अभी आप देखिए स्टेप देखिए, तो मुझे कोई भी इस गेम को खेलने में आप लोगों को दिक्कत का या फिर परेशानी नहीं आएगी। बहुत ही इसके ईजी, जो आप इसमें की देख रहे सिर्फ दो ही की है। ये देखिए, ये घुमाने का, ये देखिए बहुत ही आसान है इस गेम को खेलना। ये है मतलब जो ये टीचर देख रहे हैं इसको फास्ट वॉकिंग के लिए। ये देखिए अब मुझे इधर जाना है बाथरूम के अंदर, तो ये ओके। सो भी ब्रश वगैरह जो भी जिस टीचर को करना होगा, खुद को फ्रेश करना होगा तो वो कर लेगी, ब्रश कर लेगी, मुंह हाथ धो लेगी, ठीक है। उसके बाद नहा धो लेगी। नहा धोने के बाद क्या होगा, अपना ब्रेकफास्ट कर लेगी। तो guys the day is about to start. तो अपना पहला दिन आज स्टार्ट हो गया है। तो अभी मुझे तैयार होके यहाँ पे बहुत जल्दी से स्कूल में जाना होगा, जहाँ पे बच्चे मेरा ऑलरेडी पहले से वेट कर रहे होंगे, वहाँ पे जाना होगा। तो चलिए गाइस, Okay, select your dress for school and get ready. तो गाइस मुझे अभी क्या करना होगा, इसमें मुझे अपनी ड्रेस को चूज़ करना होगा। इसमें मुझे 3 ड्रेस में से किसी एक ड्रेस को चूज़ करना होगा। तो चलिए गाइस मैं क्लिक कर देता हूँ फटाफट, मैं अलमारी के पास जाता हूँ। और गाइस जो ड्रेस होती है वो तो आप लोगों को पता है वो अलमारी के अंदर ही होती है। तो उसके अंदर आज देखते हैं कौन सी ड्रेस इन जो टीचर देख रहे हैं आप इनके ऊपर सूट करेगी। तो ये देखिए ये पहली है, ठीक है। तो मैंने ये ड्रेस मैंने चूज़ कर ली है, ठीक है। तो अब ये देखिए नीचे, अब देखिए फुटप्रिंट है। अब ओके, ये बैग मैंने पकड़ लिया टीचर का, जो टीचर का बैग था। अब क्या है, मैं ओके, अब मुझे बाहर जाना होगा। बाहर इस लड़की की जो टीचर देख रहे हैं आप, ये बाहर इस टीचर की गाड़ी खड़ी है। और गाड़ी भी आप देखिए गाइस, कोई नॉर्मल गाड़ी नहीं है। ये देखिए गाइस, एक स्पोर्ट्स कार है गाइस। ये गाइस आप सोच सकते हैं एक टीचर के पास स्पोर्ट्स कार, वो भी लाखों के नहीं करोड़ों की गाड़ी गाइस। बट अमेजिंग गाइस, मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं कर पा रहा कि एक टीचर के पास इतनी महंगी गाड़ी कैसे हो सकती है। चाहे गाइस कैसा भी स्कूल हो, चाहे आप कितने पैसे क्यों ना कमाते हो, हो सकता है ये जो टीचर आप देख रहे हैं ये टीचर होने के साथ साथ में अपना कोई बिजनेस भी कर रही हो। तो चलिए अभी मुझे ये जो आप सामने देख रहे हैं यहाँ पे, मैं अभी इस पे जो ये ब्लू सी जो देख रहे थे, तो मैंने इसके सामने मैं लेडी को ले गया, इस टीचर को ले गया। That's a nice outfit. तो ये लेडी मेरे को कह रही है आपके जो कपड़े आउटफिट है बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो तारीफ हो गई बहुत। तो अभी नेक्स्ट मूव देखते हैं अभी आगे मुझे क्या करना होगा। ओके सो गाइस, अभी अपने माइंड में जो टीचर आप देख रहे हैं ये सोच रही है कि अभी बाहर तो ये आ गई है, लेकिन गाड़ी की चाबी और ब्रेकफास्ट वो भूल गई, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट और भूलने की चीज़ होती है। गाइस आप कभी भी फॉर एग्जांपल मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा इस गेम के माध्यम से। फॉर एग्जांपल आप ऑफिस के लिए निकल रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप स्कूल के लिए निकल रहे हैं, लेकिन जो चीज़ें भूलने की होती है वो आप अपने जो भी डाइनिंग टेबल होता है जहाँ पे आप ब्रेकफास्ट करते हैं वहाँ पे सारी चीज़ें आपकी आंखों के सामने होनी चाहिए। Because सुबह जल्दी का टाइम होता है और एक मतलब अगर आपका स्कूल 8 बजे का तो आपको 7:30 बजे तक या फिर इतने बजे तक आपको स्कूल पहुंच जाना ही चाहिए। अगर आप लेट होते हैं तो उसमें आपके पेरेंट्स परेशान होते हैं और टीचर आपको पनिश करता है, जिससे कि पूरा दिन आपका बेकार जाता है। और कई बार तो यह भी होता है कि अगर आप लेट हो गए होते हैं ना, तो स्कूल जो होते हैं, जो स्कूल का जो पीएन होता है वो डोर ही ओपन नहीं करे, वो कहेगा कि आप लेट हो गए और आप चले आप रहने दिए, आप स्कूल में ही मत आइए, ठीक है। तो ऐसा भी बोल देते हैं, बहुत स्कूल में मैंने देखा है।
तो चलिए अभी जो ये आप टीचर देख रहे हैं यहाँ पे अपनी गाड़ी की की भूल गई और नाश्ता भूल गई है। तो चलिए दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। अभी वापस दोबारा से मुझे घर के अंदर जाना होगा। ओके, फ्रिज के अंदर है इस जो टीचर देख रहे थे इनका नाश्ता, ये नाश्ता पकड़ लिया इन्होंने और अब बाहर जाना होगा दूसरी साइड। और दूसरी साइड मैं क्यों जा रहा हूँ मैं बता देता हूँ आपको। दूसरी साइड गाड़ी की की भी लेनी है ना। ओके, ये देखिए ये की है, ये की मैंने पकड़ ली है और अब गाड़ी के पास जाना होगा बाहर की तरफ, है ना गाइस। सिंपल बहुत गाइस गेम काफ़ी अच्छा गेम आपको खेलना चाहिए। और गाइस मैं इस गेम का लिंक भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस गेम को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा गेम है, जो भी इसमें टास्क दिए काफ़ी अच्छे टास्क है। और गाइस एक टीचर का क्या काम होता है, वही होता है अपने टीचर को, जो अपने जो स्टूडेंट होते हैं और जो उनका स्टाफ होता है, जो उनका प्रिंसिपल होता है, सबको वन बाय वन करके उनको हैंडल करना। मतलब जैसे स्टूडेंट उनको स्टूडेंट की तरह हैंडल करना, जो टीचर जो फ्रेंड है, और जो फॉर एग्जांपल ये फीमेल टीचर है तो उनके और फ्रेंड भी बनेंगे, ठीक है। और फॉर एग्जांपल ये मैथ की टीचर, साइंस की टीचर है तो उनका जो सोशल साइंस है वो उनकी फ्रेंड बन सकती है, और भी फ्रेंड बन सकते हैं, और प्रिंसिपल भी फ्रेंड बन सकती है। तो चलिए गाइस अभी आगे बढ़ते हैं, अभी थोड़ा समय लगेगा, लोडिंग हो रही है because. Okay तो गाइस मुझे अभी क्या करना है, मुझे अभी इस जो स्पोर्ट्स कार आप देख रहे हैं, जिस गाड़ी के अंदर जाना और जो ये गाड़ी देख रहे हो आप, मुझे इसको हाई स्कूल जो सिमुलेटर जो इस गेम का नाम है, मुझे स्कूल में इस गाड़ी को लेके जाना, पार्क करके मुझे स्कूल के अंदर एंटर कर जाना है, ठीक है। उसके बाद क्या है उसके बाद आगे बताएंगे। ये मैंने गाड़ी के अंदर ये लेडी चली गई है। और गाड़ी गाइस एक बात और बता देता हूँ आपको, गाड़ी के जो कंट्रोल है ना वो भी बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है। ये देखिए। और गाइस समझ में मेरे को ये नहीं आ रहा है, एक ये स्पोर्ट्स कार है, लेकिन एक स्पोर्ट्स कार की स्पीड इतनी धीमी कैसे हो सकती है। ये गाइस जो आप गाड़ी देख रहे हैं ना, नॉर्मल गाड़ी नहीं है। ये गाड़ी आप देख रहे हैं ना, ये अच्छी अच्छी गाड़ियों को धूल चटा दे ऐसी गाड़ी है, सुपर कार है गाइस, नॉर्मल गाड़ी नहीं है, सुपर कार है। तो ये स्कूल आ गया है hyper, okay the high school.
You are on time. तो गाइज ये जो टीचर देख रहे थे आप, ये अभी समय पर आ गई है स्कूल के अंदर और कभी भी लेट नहीं होना चाहिए, चाहे वो टीचर हो चाहे स्टूडेंट हो। अगर टीचर होते हैं तो भी ये नहीं है कि कोई उसको नोटिस नहीं कर रहा, जो प्रिंसिपल होता है ना वो सब नोटिस करता है, वो आप सबसे पहले ही बैठा होता है, ठीक है। वो आपको नोटिस करेगा कि 8 बजे का टाइम था तो आप 8:15 बजे क्यों आए। तो ऐसा नहीं होता कि आप डेली डेली आए जा रहे हो लेट और आपको कोई कुछ कहेगा नहीं, ऐसा नहीं होता है। Go to the admin and ask for your class. तो आज गाइज मुझे अभी एडमिन के पास जाना हो तो एडमिन से मुझे पूछना होगा कि आज का मेरा क्या मतलब मुझे क्या करना है। स्केड्यूल आप देख रहे हैं, इसका मतलब होता है कि आज मतलब आज के जो मेरा काम होगा, जो मेरा कार्य होगा, मुझे क्या काम करना है, तो जो एडमिन है वो वही बताएगी, ठीक है। तो गाइस चलिए अभी मैं फटाफट से चल देता हूँ स्कूल के अंदर। स्कूल के अंदर फटाफट से चला गया हूँ मैं। ओके, ये है वो एडमिन, इससे मुझे परमिशन लेनी है आज का क्या मुझे काम करना होगा। हेलो मिस टीना। तो जो आप ये टीचर देख रहे हैं गाइस, इस लड़की का नाम है टीना, ठीक है। तो सामने आप देख रहे हैं जो कि एक एडमिन है, उस लड़की का नाम है लूना। लूना और Tina, right? Is my schedule right for today? Okay, sure miss, wait a second, have a seat please. So guys ये जो लूना देख रहे हैं आप, ये मेरे को बैठने के लिए कह रही है thanks, तो मैं भी इनको thanks बोल देता हूँ। तो अभी ये जो आप देख रहे हैं ये टीना, ये यहाँ बैठ गई सीट के ऊपर, सोफे के ऊपर। थोड़ा सा वेट करेंगे। Your class is about to start. तो गाइस जो ये टीचर देख रहे हैं, जो आप टीना टीचर देख रहे हैं, ये जो टीचर इनकी क्लास जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, बच्चे वहाँ पे टीचर का वेट कर रहे हैं। चलिए फटाफट से स्कूल क्लास के अंदर चलते हैं, कैसा माहौल, कैसे बच्चे हैं, कैसे सवाल मुझे उनसे पूछने होंगे, ठीक है, सब चीज़ें देखी जाएंगी। और अगर कोई गाइस कोई नोटी बच्चा मिलता है, कोई शरारत करने वाला मिलता है, तो गाइस ये जो टीचर आप देख रहे हैं इसको पनिश भी कर सकती है। वो क्या पनिशमेंट देगी वो आगे पता चलेगा आपको। Go to your first class and say hello to kids. तो गाइस मुझे जो भी क्लास के अंदर जो बच्चे होंगे उनको जो टीचर देख रहे थे आप लीना, टीना, ये उनको विश करेगी, ठीक है। ये नहीं करना चाहिए कि सिर्फ स्टूडेंट ही टीचर को विश करे, टीचर को भी स्टूडेंट को विश करना चाहिए। Because जो स्टूडेंट होते हैं वो तो गाइस एक ग्रुप में बोलते हैं कि फॉर एग्जांपल जब हम 10th class में फिर फर्स्ट सेकंड जो भी क्लास में हम पढ़ते थे जब हम छोटे थे, फॉर एग्जांपल मैं वो स्टूडेंट हूँ और मेरी उम्र है 5 ईयर्स ओल्ड और मैं उसमें पढ़ रहा हूँ, तो क्या होगा, तो मतलब जितने फॉर एग्जांपल मेरी जो क्लास है, जो 5वीं क्लास है, उसके अंदर टोटल 40 बच्चे हैं। 40 बच्चे का क्या करेंगे, जैसे ही टीचर अंदर क्लास के अंदर एंटर होगी तो क्या होगा, माहौल क्या होगा। पहले क्या होता है, बहुत शोर शराबा होता है, तब क्लास आएगी, अब टीचर आ जाएगी तो क्लास के अंदर एक शांति छा जाती है। Because सबको पता है, because अगर टीचर आ गई, अगर जो बच्चे हैं उन्होंने अगर डिसिप्लिन का पालन नहीं किया तो जो टीचर वो पनिश करेगी, वो सबको खड़ा कर दे, कोई पनिशमेंट दे सकती है। तो ये तो हर एक स्कूल में बहुत नॉर्मल है। तो चलिए अभी आगे चलते हैं। आगे में जो स्टूडेंट है वो उस टीचर का वेट कर रहे हैं। ओके, ये आप देखिए गाइस, ये बैग रख दिया इस टीचर ने। तो ये गाइस देखिए गाइस, ये जो इसका जो क्लास का जो स्पेस है काफ़ी कम स्पेस है, बस मुझे समझ में नहीं आ रहा ये जो इस क्लास का स्पेस है इतना कम क्यों है। Because 4-5 बच्चे इसके अंदर बैठे हैं, ये तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। बट ठीक है गाइस, गेम में जो दिखाया गया है मैं उसी को ही बताऊंगा ना। अब क्लास के अंदर 50 बच्चे होते तो उसी के हिसाब से मैं आपको बताता। तब ये देखिए टेक ए क्विज, तो मुझे इनसे क्विज करना होगा स्टूडेंट से जो भी बैठे हुए हैं। तो सामने आप देखिए जो भी फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6, सिर्फ 6 बच्चे बैठे हुए हैं गाइज। सारा stand up and tell me what was the homework. तो गाइज जो आप इस सामने जो लड़की खड़ी हुई है, इस लड़की का नाम है सारा। और जो ये टीना टीचर देख रहे हैं आप स्क्रीन के सामने, ये जो टीना टीचर है, ये जो सारा लड़की उससे पूछ रही है कि होमवर्क क्या है। तो ये लड़की जो सारा ये बताएगी अपने टीचर को कि आज क्या काम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Ma'am today is an oral math quiz. तो गाइस आज जो मैथ होते हैं, जो गणित बोलते हैं हिंदी में मैथ को, उसके क्विज होंगे, तो उसका सवाल जवाब किए जाएंगे। अगर आगे देखता आगे क्या होएगा। Okay student, I am taking your quiz right now, whoever falls in the quiz will not be allowed to sit. ठीक है गाइस, तो अभी देख रहे हैं अब ये जो टीना टीचर आप देख रहे हैं क्या कह रही है। ये कह रही है तो कह रही है कि मैं अभी तुमसे वन बाय वन सवाल जवाब करना स्टार्ट कर दूंगा। अगर किसी ने सवाल जवाब मतलब जो भी मैं सवाल पूछूंगी उसका सही जवाब नहीं दिया, जो भी मैं मैथ के क्विज सवाल पूछूंगी वो अगर तुमने या फिर हाँ तुमने अगर उसका सवाल मतलब सही जवाब नहीं दिया तो वो बैठ नहीं सकता, मतलब कि वो एक तरह की पनिशमेंट हो जाएगी। चलिए अभी जो let's get start. चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं क्लास को सवाल जवाब के साथ में। ओके, तो ये पहला सवाल आप देखिए बहुत ही सिंपल है।
6 + 4 कितना आएगा? तो गाइस कोई भी बता देगा, बहुत ही कॉमन सवाल है। 6 + 4 10 होते हैं। मैं अब इस पर क्लिक कर देता हूँ, राइट, बिल्कुल ठीक है। तो अभी मैं आगे बढ़ता हूँ। उस लड़की ने काफ़ी अच्छा जवाब दिया, बिल्कुल करेक्ट जवाब दिया है। गाइस देखिए, जो भी सवाल जवाब पूछे जाएंगे गेम के अंदर मैं उन्हीं का ही जवाब दे रहा हूँ। तो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आपको पसंद आ रही है तो गाइस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अभी जो दूसरी स्टूडेंट है वो आ गई, उससे मेरा सवाल जवाब अभी आपके सामने है। 12 + 8 20, right, is it correct? Correct. Okay next, जो तीसरा है ये एक लड़का है, लड़के से सवाल जवाब करके देखते हैं कैसा ये डल है, मतलब कि इंटेलिजेंट कैसा बच्चा है ये। 7 + 1, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा मैथ का। 7 + 1 कितने होते हैं? 8 होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अभी ये इनमें तीनों से पूछ ली, अभी ये पीछे बैठा है भी देखिए ये कैसा जवाब देगा। 2 + 2 कितने होते हैं बेटा? 4 होते हैं, ये भी करेक्ट जवाब है। ओके, अब ये बंदा खड़ा हो गया, ये जो स्टूडेंट आप देख रहे हैं ये अब खड़ा हो गया है। 2 + 2 + 2 6 होते हैं, बिल्कुल ठीक जवाब है। ओके ओके गाइस, तो जो आप लेडी देख रहे हैं ये तारीफ़ कर रही है मैडम की। तो गाइस आपने देखा कि ये जो जितने भी बच्चे थे काफ़ी इंटेलिजेंट बच्चे लग रहे हैं मेरे को भी। जो टीचर ने सवाल जवाब किए थे सभी ने सबका सही तरीके से उत्तर दिया है। तो अभी आप ये लेडी देख रहे हैं, अब ये लेडी गाइस ऑर्डर मतलब कि इसके हाथ में आप ये कागज़ देख रहे होंगे, ये कार्ड। अब गाइस ये जो क्या अभी प्रिंसिपल की मीटिंग होने जा रही है, तो प्रिंसिपल ने जी टीना मैडम आप देख रहे हैं जो बच्चों को पढ़ा रही है आपके सामने, तो ऑर्डर आया आगे से कि प्रिंसिपल मैडम ने आपको बुलाया और मीटिंग होने वाली है। तो चलिए गाइस मीटिंग में चलते हैं, मीटिंग में देखें क्या करना आगे, मतलब कैसे बच्चों को हैंडल करना है, क्या कुछ पढ़ाना होगा क्लास के अंदर। मतलब का जो डिसिप्लिन होगा ना गाइस वो तो वही है, ठीक है, वो स्कूल के हिसाब से ही चलता है। जो प्रिंसिपल कहता है, प्रिंसिपल मेल हो सकती है फीमेल, उसी के हिसाब से चलना पड़ता है स्कूल को। ओके, तो इनके हाथ में आप देखिए जो लेडी आई थी इनके हाथ में से मैंने मीटिंग का ये रिसेप्शन जो ये मीटिंग का जो कार्ड है ये मैंने ले लिया इनके हाथ से। तो चलिए अभी हम फटाफट से अभी निकल जाते हैं, थोड़ा सा जल्दी कर देते हैं। काफ़ी बड़ा स्कूल है गाइस, छोटा मोटा स्कूल नहीं है, बट समझ में नहीं आ रहा मेरे कि जो स्कूल इतना बड़ा है तो उसकी जो क्लासेज वो इतनी छोटी क्यों, सिर्फ 5-6 बच्चे बैठे हैं। गाइस मुझे लग रहा है कि जो क्लास के अंदर जो बच्चे बैठे हैं हो सकता है कि वो डर की वजह से नहीं आए हो, because guys जब हम और आप पढ़ते थे बहुत टाइम ऐसा होता था, फॉर एग्जांपल साइंस का पीरियड या फिर मैथ का पीरियड, और गाइस अगर टेस्ट ले रहे हैं, अगर टेस्ट में आपके कम मार्क आ गए तो गाइस जो फॉर एग्जांपल बाय चांस अगर टीचर भूल भी जाता है कि टीचर को क्या करना है, because जो टीचर होता है उसके मतलब जब स्कूल ख़त्म हो जाता है और नेक्स्ट डे आता है वही फिर मतलब फॉर एग्जांपल जो साइंस का फिर मैथ का पीरियड, फॉर एग्जांपल जो मैथ का पीरियड है फोर्थ पीरियड है, फोर्थ पीरियड में मैथ का पीरियड अब क्या होगा, जो कल कोई फॉर एग्जांपल बच्चे होंगे तो एकदम से टीचर को बताएंगे कि सर कल आपने पिटाई नहीं की, कल टेस्ट हुआ था। तब क्या होगा, वो बच्चे को फोर्स करते हैं। फॉर एग्जांपल जो बच्चे होते हैं ना जिसके अच्छे मार्क्स आए हुए तो होते हैं, वो टीचर को फोर्स करते हैं ताकि वो जो टीचर होता है वो बच्चों को पनिश करे, ठीक है। ऐसा बहुत होता है गाइज, ये मेरे साथ भी जब मैं स्कूल में पढ़ता तब भी होता था और आपके साथ भी हुआ होगा, बहुत कॉमन सी बात है। तो चलिएगा अभी मैं जाता हूँ, अभी देखते हैं जो प्रिंसिपल है उनके साथ क्या वार्तालाप होने वाला है। Welcome ma'am, how is it going? So guys दोनों का जो ड्रेस है काफ़ी मैचिंग मैचिंग कर रहे हैं। जो सामने देख रहे हैं ये है प्रिंसिपल, तो इन्हीं के साथ में मीटिंग होनी है। अब आगे देखते हैं क्या ये प्रिंसिपल कह रही हैं। All goods ma'am, thanks. Okay so let's discuss the agenda. क्या एजेंडा है आज का? सो काफ़ी टीचर बैठे इनके साथ में। Here we go, right right, okay, go to the ATM and withdraw money. तो गाइज अभी स्कूल के अंदर एक ATM जाके गाइज मुझे अभी ATM जाके फटाफट से कैश निकालना होगा। हो सकता है कि टीचर को कैश की आवश्यकता हो, लेकिन कैश से क्या हो सकता है वो मैं नहीं बता सकता गाइज। ये देखिए गाइज, ये मैं पहला स्कूल देख रहा हूँ जिसके अंदर क्लास मतलब स्कूल के अंदर ATM, मैंने आज तक कभी भी स्कूल के अंदर ATM नहीं देखा है गाइस। अगर आप जिस स्कूल में पढ़ते थे उसमें अगर आपने उसमें ATM था तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। ओके गाइस, सो ये जो ATM है इसका जो ये कोड है ये 1234 है, 1234, और ये मैच कर जाएगा। Access granted. Access granted का मतलब होता है कि जो भी आपने 4 डिजिट का कोड डाला था वो एक्सेप्ट कर दिया गया है और आप अपने पैसे विड्रॉ कर सकते हैं, आप अपने पैसे निकाल सकते हैं। तो अब ATM unlock हो गया है। अभी आगे देखते हैं अभी आगे क्या करना होगा मुझे।
Instruction, go to the canteen and have some refreshment. तो गाइज अभी क्या करना आप समझ रहे हैं ना, अब क्या होने वाला है। मुझे कैंटीन के अंदर जाना, वहाँ पे मुझे कुछ खाना पीना होगा। तो चलिए गाइज कैंटीन के अंदर जाते हैं। गाइज और एक बात मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा, जब मैं पढ़ता था, जिस स्कूल में पढ़ता था वो स्कूल 12वीं तक का होता था। और मेरे स्कूल में गाइज कभी भी मतलब ऐसा नहीं है कि हम हर बारी एक ही स्कूल में पढ़ते रहे, काफ़ी स्कूल भी चेंज किए, लेकिन मैं जितने स्कूल भी मैंने चेंज किए आज तक मैंने किसी स्कूल में भी कैंटीन नहीं देखा। तो गाइज अगर आपके स्कूल में, जिस स्कूल में आप पढ़ते थे, अगर आप वहाँ कैंटीन था तो आप उसके बारे में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए गाइज अभी फटाफट से कैंटीन के अंदर चलते हैं और अपना देखते हैं अब खाने में क्या है। हो सकता है गाइज लंच का टाइम हो, बट फिर भी ब्रेकफास्ट ये जो टीचर देख रहे हैं आप टीना, ये अपने साथ लेके गई थी। लेकिन अगर स्कूल के अंदर कैंटीन है तब गाइस कौन ब्रेकफास्ट की चिंता करता है, कोई भी चिंता नहीं करेगा, because canteen में एकदम गर्मा गर्म खाना मिलेगा, फ्रेश मिलेगा। Because आप जो ब्रेकफास्ट लेके चलते हैं वो जब आप फॉर एग्जांपल आपका लंच 11 बजे फिर 11:30 बजे होने वाला है, या फिर स्कूल में होता है, जो जितने भी स्कूल है मैंने यही देखा कि 11 फिर 11:30 बजे, कई स्कूल में 12 बजे भी लंच होता है। तो गाइस जब भी लंच होता है तो क्या होता है, जो भी हम ब्रेकफास्ट है, जो भी अपना खाना हम जो स्कूल के लेके चलते हैं वो ठंडा हो जाता है, जिससे क्या होता है जो भी उसके जो पोषक तत्व होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और उसके बाद लेकिन क्या है गाइस, खाना तो पड़ता है, because खाना घर से लेके आए तो खाना ही पड़ता है गाइस। चलिए अभी कैंटीन में गर्मा गर्म खाना परोसा जाएगा। तो आप सामने देख रहे हैं, hello can I get a chicken Z with double cheese right. अभी गाइस ये क्या मांग रही है वो देखना होगा। चिकन मांग रही है। You sure ma'am it will take a couple of minute. तो कुछ मिनट मुझे वेट करना होगा गाइस, सिंपल सी बात है, वेट तो करना ही होगा, because जो खाना होगा कैंटीन में ताज़ा बनता है, ये नहीं कि कुछ भी आपके सामने रख दिया। और कैंटीन में तो गाइस क्या होता है, मैंने यहाँ तक भी देखा, जो फॉर एग्जांपल देता हूँ आपको, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो पढ़ते हैं ना, जो भी स्टूडेंट पढ़ते हैं वहाँ कैंटीन है। कैंटीन के अंदर क्या रूल बनाए होते हैं वहाँ पे, मतलब कि टोकन दिया जाता है। मतलब टोकन से क्या होगा, 10 मतलब टोकन दे दिए, मतलब नंबर आपका नंबर 5वां आ गया, तो आप मतलब आपके जो भी आपको चाहिए, आपको छोले भटूरे खाने हैं या कुछ और खाना, चावल खाना है, नॉन वेज खाना, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और फिर आपको चाइनीज़ लेना, ठीक है। तो टोकन के मतलब कि टोकन दे के ही, मतलब पैसे दे दिए, फिर आपको टोकन मिलता है। फिर आपको टोकन उसको देना जिसको खाना बनाना, मतलब जिसको ऑर्डर देना आपको, ठीक है। तो अभी देखते हैं, अभी मुझे बैठना होगा थोड़ी देर के लिए। अभी कुछ देर के बाद जो मेरा जो ऑर्डर होगा वो यहाँ पे तैयार हो जाएगा। अभी मेरा ऑर्डर तैयार हो, जो कि जो बर्गर जैद इन्होंने जी जो बर्गर मांगा था, और ये मैंने बर्गर पर क्लिक कर दिया तो मैंने पिक कर लिया है। अभी मुझे क्या करना होगा, चेयर पर बैठ के फटाफट से बर्गर को खाना होगा, इससे मेरी भूख मिट जाएगी। और गाइस आप मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि आप लोगों को फॉर एग्जांपल कैंटीन के अंदर, मतलब ठीक है कि आपको कैंटीन में हर बारी फॉर एग्जांपल कि छोले भटूरे, राइस, राजमा ऐसा कुछ खाने को मिले। फॉर एग्जांपल मतलब आपको बर्गर खाने को मिल जाए, फॉर एग्जांपल हर एक वैरायटी का बर्गर आपके पास है, तो आप कौन सा बर्गर खाना चाहोगे? आप कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए। ओके, तो आप जो टीना टीचर देख रहे थे, इन्होंने अपना जो भी मील था वो उन्होंने अपना खा लिया है यहाँ पे। Instruction, teach a lesson to the aggressive student. तो गाइज अभी मुझे यहाँ पे जो भी शरारती बच्चे होते हैं ना, उनको मुझे यहाँ पे सबक सिखाना होगा। क्या करना है, मुझे उनको पनिश करना हो सकता है कि मुझे उनको पीटना भी हो। तो गाइज अभी गाइज मुझे लग रहा है कि गेम काफ़ी, जो वीडियो देख रहे हैं काफ़ी लंबी हो गई है। तो गाइज आगे की वीडियो हम कल स्टार्ट करेंगे अगले एपिसोड में। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको जो स्कूल की वीडियो थी, जो स्कूल का लाइफस्टाइल था, वो मैंने आपको डिस्कस किया है इस गेम के माध्यम से। I hope आपको मेरी जो वीडियो है वो पसंद आई होगी और आपको समझ में आया होगा कि मैंने इसमें आपको क्या क्या करके दिखाया, कहाँ जाना है। तो ठीक है गाइज, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। और अब जाने से पहले मैं आपको फिर एक बार 15 अगस्त की हार्दिक शुभकामना देना चाहूँगा। Good night, take care, have a nice dream.